नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Non Uniform Motion के बारे में, उसके ग्राफ के बारे में, और इसके अंदर हम बात करेंगे Variable velocity, Averagevelocity और Instantaneous Velocity के बारे में भी। तो Non Uniform Motion क्या है? जैसा कि इसके आगे लगा है नॉन यूनिफॉर्म, यानी कि जो यूनिफॉर्म ना हो। अब Uniform Motion क्या होता है? Uniform Motion होता है जो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस जो है कवर करता है। लेकिन जो है अगर इसी तरह का मोशन हो कि जो नॉन यूनिफॉर्म हो लेकिन वो इक्वल डिस्प्लेसमेंट या फिर डिस्टेंस कह लें in equal interval of time में जो है कवर ना करे, तो उसको हम कहते हैं Non Uniform Motion. यानी कि ये जो है इक्वल ना लेके अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम ले, तो उसको हम Non Uniform Motion बोलते हैं। यानी कि इक्वल डिस्प्लेसमेंट कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वो Non Uniform Motion में है तो वो जो है जो equal displacement in unequal interval of time में कवर करेगा। लेकिन अगर Uniform Motion है तो equal displacement in equal interval of time में करेगा। तो इसको आप समझ सकते हैं। मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है और वो मूव कर रहा है और यहाँ पे हम तीन पोजीशन ले लेते हैं। मान लीजिए फर्स्ट पोजीशन है, ये सेकंड और ये थर्ड पोजीशन है। अब यहाँ पे मान लीजिए ओरिजिन है जहाँ से ऑब्जेक्ट स्टार्ट हुआ। अब यहाँ से फर्स्ट पोजीशन तक कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वो जो है एक घंटे में पहुँचता है, अब जो सेकंड पोजीशन तक वो दो घंटे में पहुँचता है और थर्ड पोजीशन तक मान लीजिए वो तीन घंटे में पहुँचता है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक एक घंटा इसने लिया, लेकिन फर्स्ट से सेकंड यानी कि इक्वल ही डिस्टेंस था। इक्वल डिस्टेंस मान लीजिए एक किलोमीटर है, इसी तरह से ये भी एक किलोमीटर मान लें, इसी तरह से ये भी एक किलोमीटर मान लें, यानी कि जो दूरी है ओरिजिन से वन तक की एक किलोमीटर, वन से टू तक की भी एक किलोमीटर, टू से थ्री तक की भी एक किलोमीटर। और ये एक किलोमीटर चलने के लिए एक घंटा ले रहा है और फिर से एक किलोमीटर चलने के लिए दो घंटे ले रहा है, और जो अगला एक किलोमीटर इसने तय किया वो तीन घंटे में किया। यानी कि देखिए इसने जो है अनइक्वल जो है इंटरवल ऑफ टाइम लिए इतनी ही दूरी को कवर करने के लिए, यानी कि एक किलोमीटर दूरी तय करने के लिए ये अलग-अलग तरह का समय ले रहा है, कोई एक घंटा, फिर दो, फिर तीन घंटे। इस तरह का जो मोशन होता है वो Non Uniform Motion होता है। इसी तरह से मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है वो ट्रैवल कर रहा है, तो यहाँ पे मान लीजिए उसने स्पीड को बढ़ा दिया, यहाँ पे स्पीड फिर स्लो डाउन हो गया, फिर वो रुक गया। इस तरह से भी आप कह सकते हैं कि ओरिजिन से चला और यहाँ पे ये पूरी स्पीड में चला, इसने जो है अपनी स्पीड को बढ़ा दिया, फिर ये स्लो डाउन हुआ और फिर ये स्टॉप हो गया। इस तरह से जो है अलग-अलग इसने स्पीड ली इन दोनों जो इसकी डेस्टिनेशन है इनके दौरान। ये मान लीजिए ये फर्स्ट है ये सेकंड है, इन दोनों के दौरान डिफरेंट डिफरेंट स्पीड पे चला, तो इस तरह का Non Uniform Motion कहलाता है। तो ये आप समझ गए होंगे।
इसके अंदर बात कर लेते हैं Variable velocity की। Variable velocity क्या है? Variable का मतलब होता है चेंज होना, कि जो कि बदलती रहे। तो अगर जो है कोई भी ऑब्जेक्ट है, अगर वो मूव कर रहा है Variable velocity के साथ, तो उसकी जो स्पीड है या फिर उसकी जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है या फिर जो दोनों चीज़ें हैं विद टाइम जो है चेंज हो। यानी कि मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है और वो चल रहा है स्पीड पे और उसने अपनी स्पीड यहाँ पे जाके फर्स्ट पोजीशन पे जाके फिर बढ़ा दी उसने स्पीड, तो यहाँ पे इसने क्या किया, स्पीड को हाई कर लिया। और इसी तरह से ये तो स्पीड जो है बदल गई तो ये Variable velocity हो गई। इसी तरह से जाते जाते वो इस तरह से इस तरह से मुड़ गया, मान लीजिए इस तरह से उसने टर्न ले लिया, डायरेक्शन ऑफ मोशन जो है उसने अपनी चेंज कर दी, डायरेक्शन ऑफ मोशन जो है इस तरह से आ गई या इस तरह से आ गया, डायरेक्शन ऑफ मोशन जो है वो चेंज कर ली। तो आइदर अगर वो स्पीड चेंज करे या डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंज करे या दोनों ही चीज़ें विद रिस्पेक्ट टू टाइम वो चेंज कर ले, तो उसको हम बोलते हैं Variable velocity. तो यानी कि ये अलग-अलग जो है वेलोसिटी पे चल रहा है, चेंज होती चल रही है। जैसे यहाँ इसने स्पीड बढ़ा दी, स्लो कांस्टेंट हो गया, स्लो हो गया मुड़ते समय, फिर से तेज हो गया। विद रिस्पेक्ट टू टाइम क्या है, इसकी जो चीज़ें हैं दोनों, या स्पीड एक या फिर डायरेक्शन या फिर दोनों चेंज हो जाए तो उसको Variable velocity हम बोलते हैं। उसके अंदर फिर बात कर लेते हैं Averagevelocity की। अब Averagevelocity क्या है, देखिए हम बात करते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक की। मान लीजिए हम टोटल की बात करते हैं कि ये फर्स्ट पॉइंट है और ये सेकंड पॉइंट है। अब यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट जो है चला, ये ओरिजिन है और यहाँ से चला यहाँ पे पहुँचा, सेकंड पोजीशन पे पहुँचा। लेकिन अगर हम बात कर लें विदाउट इंस्टेंट कि बीच बीच में अगर छोड़कर हम डायरेक्टली बात करें कि यहाँ से फर्स्ट से वो सेकंड में कितनी दूरी है, मान लीजिए ये जो दूरी है वो 10 किलोमीटर की है और उसको जो है यहाँ से यहाँ पहुँचने में कितना समय लगा, टोटल जो समय लगा है, यानी कि मान लीजिए उसको एक घंटा लगा। तो ये जो है इस तरह से आप जो है टोटल लेते हैं, यानी कि टोटल किलोमीटर और टोटल उसने टाइम लिया। तो टोटल 10 किलोमीटर है और टोटल टाइम इसने एक घंटा लिया, तो 10 किलोमीटर पूरा है, एक घंटा लिया, तो इसको हम Averagevelocity बोल देते हैं। अब हमें इससे कुछ लेना देना नहीं कि मान लीजिए इसके अंदर ये तीन हम डेस्टिनेशन ले लेते हैं ए बी सी, कि ए पर जो है पहुँचने के लिए वो कितनी स्पीड से चला, कितने टाइम में पहुँचा, ए से बी तक वो कितनी स्पीड पे चला, कितने टाइम में पहुँचा, या बी से सी तक वो कितनी स्पीड पे चला, कितने टाइम में पहुँचा, इससे हमें कुछ लेना देना नहीं। हमें जो है इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट का टोटल डिस्टेंस देख लेना है और टोटल टाइम उसने कितना लिया, तो वो जो है अगर हम डिवाइड कर दें तो हमारा निकल जाता है कि वो लगभग जो है कांस्टेंट स्पीड अगर उसकी रही होगी एक से दो पर पहुँचने के लिए तो वो कितनी रही होगी। जैसे कि 10 किलोमीटर इसने एक घंटे में तय किए हैं तो इसकी 10 किलोमीटर प्रति आवर, यानी कि एक घंटे के अंदर जो इसकी स्पीड है वो 10 किलोमीटर की है। बीच में चाहे वो तेज़ हुआ हो चाहे स्लो हुआ हो चाहे वो रुका भी हो, लेकिन हमने पूरा देखा कि लगभग ये कितना जो है एक से दो तक पहुँचने में Averagevelocity इसकी क्या रही।
तो Averagevelocity क्या है? It is that uniform velocity. देखिए इसमें यूनिफॉर्म वर्ड का यूज किया गया है। It is that uniform velocity that with which the object will cover the same displacement in a given interval of time. यानी कि ये वो Uniform Velocity है जिसके अंदर कोई ऑब्जेक्ट कवर करेगा सेम डिस्प्लेसमेंट। कौन सा सेम डिस्प्लेसमेंट? अगर वो Variable velocity के साथ चलता, यानी कि यहाँ से स्पीड कम ज़्यादा होती रहती इसकी, तो जितना ये करता उतना ही हमने जो Averagevelocity क्या है इसकी एवरेज अगर निकाल लें कि total distance travel by total time taken, तो ये जो Averagevelocity हमारी आ जाती है। अब उसके बाद बात कर लेते हैं Instantaneous Velocity की। Instantaneous Velocity क्या है कि देखिए ये तो हमने बात की कि किस तरह से जो है हमारा जो ऑब्जेक्ट है मूव करता है, लेकिन अगर किसी भी इंस्टेंट मान लीजिए बीच में काफ़ी सारी हम पॉइंट ले लें और किसी भी इंस्टेंट हम उसकी स्पीड को जानना चाहें कि इस समय इसकी स्पीड कितनी थी, इस समय इसकी स्पीड कितनी थी, इस समय कितनी थी, वो इंस्टेंट वो पल अगर उसमें हम वेलोसिटी को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो how fast an object is moving at different instants, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट जो है एक पे कितना था, दो पे कितना था, तीन पे कितना था, अलग अलग पल के अंदर हम उसकी मोशन को माप सकें, उसका पता लगा सकें, उसको हम Instantaneous Velocity बोल देते हैं कि उस क्षण जो है उसकी वेलोसिटी कितनी थी। अब इसको समझते हैं हम एक ग्राफ के द्वारा समझते हैं। तो जो है Averagevelocity की बात कर लेते हैं, ये हमने डेफिनेशन देखी, Averagevelocity की बात कर लेते हैं। अब देखिए जो Averagevelocity है, जैसे कि हमने बात की, तो Averagevelocity हमारी क्या बनती है किसी भी ऑब्जेक्ट की, ये एक रेशो बनती है। रेशो किस किस का बनती है, Averagevelocity की बात कर रहे हैं, तो Averagevelocity हमारा रेशो बनती है, ये दो चीज़ों का रेशो हमारा बनती है। ये है हमारा जो कि डिस्प्लेसमेंट या कहें कि चेंज इन पोजीशन, जो कि मान लीजिए यहाँ से यहाँ गया चेंज इन पोजीशन हुई, या यहाँ से यहाँ गया, या फिर हम डिस्प्लेसमेंट की बात कर लें, चेंज इन पोजीशन और डिस्प्लेसमेंट। तो चेंज इन पोजीशन और डिस्प्लेसमेंट कुछ भी आप लिख लीजिए, तो हम ले लेते हैं यहाँ पे displacement. Displacement divide by velocity क्या होती है, displacement divide by time interval. तो टाइम इंटरवल हम ले लेंगे, तो Averagevelocity जो है ये रहती है। अब डिस्प्लेसमेंट अगर मान लीजिए आप डिस्प्लेसमेंट को डेल एक्स ले लेते हैं, और जो क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी है तो हम एरो लगा देंगे, और टाइम इंटरवल जो है डेल टी ले लेते हैं, तो ये हमारा फॉर्मूला बनता है Averagevelocity का। इसको आप जो है वी के ऊपर इस तरह का डंडा भी आप शो कर सकते हैं कि जो ये है, जो ये वी है, ये क्यों लगाया, ताकि हम इसको दिखाएंगे ये मैग्नीट्यूड ऑफ Averagevelocity है, ये मैग्नीट्यूड ऑफ Averagevelocity है। इस तरह से भी आप उसको जो है शो कर सकते हैं। तो अगर आप इस तरह से शो करना चाहें, इस साइन, इस साइन के साथ भी शो कर सकते हैं, वो आगे हम देखेंगे। अभी जो है Averagevelocity इसके बराबर हम लेंगे। उसके बाद देखिए हम एक मानते हैं कि ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है Variable velocity के साथ। तो Variable velocity आप समझ गए हैं क्या होती है, उसका ग्राफ बनाएं जो Averagevelocity है, अ, सॉरी जो Variable velocity के साथ मूव कर रहा है, तो उसको हम मान लेते हैं। उसके लिए आप दो एक्सिस ले लें, एक ये वर्टिकल एक्सिस आपने ले लिया और एक ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस ले लिया। अब जो ये वर्टिकल एक्सिस है ये हम लेंगे कि ये जो एक्सिस है ये पोजीशन एक्सिस है और ये जो एक्सिस है ये हम ले लेते हैं कि ये टाइम एक्सिस है। तो पोजीशन और टाइम एक्सिस हमने ले लिए, तो हमने दो एक्सिस ले लिए और हमने एक ऑब्जेक्ट मान लिया कि वो Variable velocity के साथ मूव कर रहा है। तो यहाँ पे ये हो गया ओरिजिन, तो ये जो पॉइंट है ये ओरिजिन हो गया। तो इससे कुछ पहले हम कुछ पॉइंट ऊपर ले लेते हैं कि कुछ जो टाइम है या कुछ पोजीशन पे ये इतना था टी ज़ीरो पे। तो यहाँ पे जो है इस तरह से मान लीजिए ये ग्राफ जा रहा है, तो इस तरह से ये ग्राफ जा रहा है और इस ग्राफ के ऊपर हम दो पॉइंट ले लेते हैं। ये जो ग्राफ है इस पे दो पॉइंट ले लेते हैं। मान लीजिए एक ये जो है पॉइंट ए ले लिया आपने और इसी तरह से एक जो पॉइंट है मान लीजिए बी ले लिया। अब जो ये ए पॉइंट है ये आपने कहाँ लिया है, ये मान लीजिए किसी भी इंस्टेंट यानी कि टी वन पे लिया है, और ये जो बी लिया है किसी भी इंस्टेंट किसी भी टाइम पे यानी कि टी टू पे ये हमने ले लिया। इसके विद रिस्पेक्ट जो ए है ये पोजीशन है, ये पोजीशन का ग्राफ है, तो हम इसको मान लेते हैं कि यहाँ पे एक्स वन है और ये जो बी के साथ है यहाँ पे ये एक्स टू है। तो इस तरह से हमने ये दो पॉइंट मान लिए और उसके विद रिस्पेक्ट टू टाइम ले लिया टी वन और पोजीशन ले ली एक्स वन, टी टू और पोजीशन ले ली एक्स टू, यानी कि इस, इस दौरान जो ये यहाँ यहाँ था। अब अगर आप क्या है इसका जो है जो डिस्प्लेसमेंट है टाइम इंटरवल में निकालें, यानी कि T two minus T one निकालें, वो किसके बराबर होगा X two minus S one के, यानी कि टी टू माइनस अगर टी वन की बात करें वो किसके बराबर होगा X two minus X one के बराबर होगा। कि T two minus T one इस टाइम इंटरवल के दौरान कितनी पोजीशन जो चेंज की इसने X two minus X one की, तो यहाँ से निकाल सकते हैं। अब अगर हम इसको यहाँ पे मिला दें, इस ए बी को सीधा इस लाइन के साथ मिला दें, यानी कि ए बी को मिला दें और यहाँ से जो है इसको इससे मिला दें। अब यहाँ पे देखिए ये जो है एक एंगल बन जाता है, मान लीजिए ये एंगल बन गया। अब ये जो है इस तरह से एक ट्रायंगल बन गया यहाँ पे और यहाँ पे ये एंगल बन गया। अब अगर आप इसके अंदर जो है इसका स्लोप निकालें, यानी कि स्लोप ऑफ जो स्ट्रेट लाइन है ए बी, ये जो आपने मिलाई है इसका स्लोप निकालें तो वो क्या होगा। तो यहाँ पे अगर आप इसका स्लोप निकालें तो वो किसके बराबर होगा, टेन थीटा के बराबर। टेन थीटा हमारा क्या होता है, लंब बटे आधार होता है या परपेंडिकुलर बाय बेस जो भी कह लीजिए। तो टेन थीटा क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ पे ये बाय ये आ जाएगा, ये परपेंडिकुलर है और ये जो है आधार है, ये क्या है X two minus X one है। तो टेन थीटा किसके बराबर आ गया, X two minus X one के बराबर। और ये आधार क्या है, T two minus T one है या बेस कह लें T two minus T one है, तो ये आ गया। अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं del X by del T आप लिख सकते हैं, ये जो X two minus X one है और T two minus T one है। तो ये क्या आ गई हमारी वी Averagevelocity आ गई। देखिए ऊपर क्या आया था, Averagevelocity का फॉर्मूला तो यही था, और यहाँ पे ये क्या आ गया del X by del T V average के बराबर आ गई।
तो यहाँ पे जो है वो साइन आप यूज़ कर सकते हैं, जो हमने कहा था कि ये जो है मैग्नीट्यूड ऑफ Averagevelocity, इस तरह से आप लिख सकते हैं इसको। अब यहाँ पे देखिए जो मैग्नीट्यूड है Averagevelocity का, जो कि हमने ये साइन की बात की, जो मैग्नीट्यूड है Averagevelocity का किसी भी ऑब्जेक्ट का, अगर हम किसी भी इंटरवल ऑफ टाइम जो है निकालना चाहते हैं, वो डिनो-, किस तरह से हम डिनोट कर सकते हैं कि डिनोटेड बाय टू पॉइंट्स, जो ये दो पॉइंट्स है ए और बी, और इस पोजीशन टाइम ग्राफ पे ये किसके बराबर होगा, slope of the straight line, यानी कि ये जो स्ट्रेट लाइन ए और बी को ज्वाइन की है इसके स्लोप के बराबर होगा। तो इस तरह से जो है पोजीशन टाइम ग्राफ पे जो है विद टाइम एक्सिस कह सकते हैं कि ये जो स्लोप है तो ये आप निकाल सकते हैं। तो ये टेन थीटा जो है इस तरह से Averagevelocity या मैग्नीट्यूड ऑफ Averagevelocity आप निकाल सकते हैं। अब इसके अंदर एक और चीज़ देखने वाली है कि जो Instantaneous Velocity है वो भी क्या इस तरीके से निकाली जा सकती है इसी फॉर्मूले का यूज़ करके। अब इसके अंदर देखिए जो Instantaneous Velocity है वो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि उसकी लिमिट जो है वो हम टाइम की कितनी लेते हैं, इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल लेते हैं। यानी कि अगर इसकी जो लिमिट है, अगर इसको हम लिखें, इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि मान लीजिए Instantaneous Velocity की बात कर लेते हैं, वी आई हमने यहाँ पे लिख दिया, तो ये क्या होगी हमारी, यहाँ पे हमें लिमिट लेनी पड़ेगी जो डेल टी है टेंस टू जीरो, यानी कि इतना इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल की टेंस टू जीरो, टी जो है जीरो तक भी जा सके, तो इतनी स्मॉल लेनी है। और del x by del T, ये थी हमारी Instantaneous Velocity, तो ये क्या किसके बराबर हो जाती थी हमारी D x by D T, यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव के बराबर हो जाती थी जो डिस्प्लेसमेंट का विद रिस्पेक्ट टू जो टाइम है एट दैट इंस्टेंट, यानी कि उस इंस्टेंट के दौरान जितना टाइम है। तो Instantaneous Velocity के लिए ये फॉर्मूला हम निकाल चुके हैं। अगर ग्राफ के थ्रू आप इसको दिखाना चाहें तो ग्राफिकली कैसे शो करेंगे, तो पहले तो जो है आप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्सिस ले लीजिए। ये जो ऊपर वाला एक्सिस है ये पोजीशन का एक्सिस है और ये टाइम का एक्सिस है, तो हम इसको टी लिख लेते हैं और इसको जो है ये क्या है, पोजीशन का एक्सिस है, तो ये पोजीशन एक्सिस है, ये टाइम एक्सिस है। सेम ये जो ग्राफ है आप इसी को ले लीजिए कि इस तरह से जो है कोई भी ग्राफ है वो इस तरह से चला। अब यहाँ पे मान लीजिए ये बी पॉइंट था और ये ए पॉइंट था। अब ए से बी हमने इस तरह से मिला दिया था, इसके अंदर जो हमने किया सारा काम। अब मान लीजिए बी पॉइंट को थोड़ा पास ले आइए, सी पे ले आइए, तो ये जो है लाइन ए सी हो जाएगी। अब इसको डी पे ले आइए तो ये इससे मिलेगा। अब जो है जितनी पास आप इसके आते जाएंगे, यानी कि बी से सी पे आए, सी से डी पे, इसी तरह से जितनी पास इस ए पॉइंट के आते जाएंगे, तो ये जो है अगर ए बी लाइन को देखें, यानी कि इस पॉइंट पे आ गए और ए बी लाइन को देखें तो आपको ऐसा लगेगा कि इसका टेंजेंट है, वो टेंजेंट बन जाएगा वो कि टेंड्स टू जीरो, यानी कि आपने क्या किया, ये टाइम इंटरवल जो था कम करते चले गए। अब मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक, मान लीजिए चार पाँच छः सात आठ इस तरह से था, सेकंड में था, आठ से आप सात पे आए, सात से छः पे आए, छः से पाँच पे आए, इस तरह से आपने टाइम इंटरवल कम करते चले गए। जैसे हमने बात की थी कि टाइम को टेंड्स टू जीरो, यानी कि टाइम को जो है कम करते चले गए, और जब लास्ट में जो है कम करते चले जाएंगे और अगर ए बी लाइन को आप देखेंगे तो इसका टेंजेंट लगेगी इस पॉइंट का। तो ये जो टेंजेंट होता है, अब ये जो स्लोप है इस टेंजेंट का विद टाइम एक्सिस, यानी कि ये जो एक्सिस है तो विद टाइम एक्सिस ये हमें जो है वैल्यू देता है Instantaneous Velocity की कोरस्पॉन्डिंग टू पॉइंट ए, जिस पॉइंट पे हम ले रहे हैं। तो इसको ग्राफिकली आप इस तरह से समझ सकते हैं कि जो ये बी पॉइंट है इसको टेंड्स टू ए के पास हम लाते रहेंगे, या कहें कि इसकी जो वैल्यू है कम करते रहेंगे टाइम इंटरवल की, जो हमने देखा। तो इस पॉइंट पे आके अगर ए बी लाइन को आप देखते हैं तो बिल्कुल इसका टेंजेंट लगती है। तो वो जो पॉइंट है, ये जो स्लोप होगा इस टेंजेंट का विद टाइम एक्सिस, ये हमें देगा value of instantaneous velocity corresponding to point A. तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। जो Instantaneous Velocity होती है, इसीलिए आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। क्या कह सकते हैं आप कि जो स्लोप ऑफ द टेंजेंट है to the position time graph at position corresponding to a given instant of time, उसको इस तरह से आप डिफाइन कर सकते हैं। अब जो ये टेंजेंट स्लोप है, ये पोजीशन टाइम ग्राफ के ऊपर अगर ये अपवर्ड है यानी कि राइट की तरफ है, तो ये जो टेंजेंट है वो पॉजिटिव लेंगे, जो स्लोप ऑफ टेंजेंट होगा। और अगर वो जो है लेफ्ट की तरफ है तो उसको हम जो है नेगेटिव लेते हैं। तो इस तरह से जो है इसको भी आप समझ सकते हैं, ये आप याद रख सकते हैं। तो ये था हमारा Non Uniform Motion के अंदर ये डिफरेंट तरह की ग्राफिकल जो हमने चीज़ें देखी। Thank you.